कक्षा सात के मेरे प्यारे प्यारे विद्यार्थीगण, कैसे हैं आप सब? मैं आपकी हिंदी अध्यापिका Magnet Brains की आद्या मैम जुड़ चुकी हूँ आपके साथ Magnet Brains पे, जहाँ आपको मिल रहा है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आप cbsE बोर्ड से हैं, इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट हैं, तो भाई किंडरगार्टन से लेकर के क्लास ट्वेल्थ तक के कोर्सेज हम कवर करा रहे हैं। और यदि आप हिंदी मीडियम के विद्यार्थी हो तो बच्चों Magnet Brains के जो हिंदी मीडियम चैनल है उस पर आपको UP board, MP board, Rajasthan board, Delhi board and Bihar board का पूरा का पूरा सिलेबस क्लास सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक का अवेलेबल है। जल्दी से आप चाहो तो ओपन कर लो, सारी प्लेलिस्ट देख लो, आपको आपकी हर समस्या का हल मिल जाएगा। और अगर आपको E-book या फिर E-Notes चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ओपन करके गो थ्रू कर लो। चलो, अभी तक हम लोग बच्चों कर रहे थे कक्षा सात की जो दूर्वा किताब है, ncert book है हिंदी की, उसका पार्ट सोलह, जिसको हमने तीन हिस्सों में बांटा था। और ये आज का जो है बच्चों, ये हमारा आखिरी है पार्ट थर्ड, जिसमें हम पूरे का पूरा जो पार्ट हम लोग पढ़ रहे थे उसका आज यहाँ पे हम लोग पूर्ण विराम लगाने वाले हैं। तो जल्दी से हम लोग ये वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपने स्टार्टिंग के जो दो वीडियोस हैं नहीं देखे हैं तो बच्चों देख लो, क्योंकि ये निबंध है तो ये कोई कहानी तो है नहीं कि हम उसको पूरा लिंक करते हुए आपको पूरा समझाएंगे, ठीक है। ये निबंध शैली में, गद्य के निबंध शैली में लिखा हुआ है ये। तो देखो, आप पहला देख लो, दूसरा देख लो, ये तीसरा पार्ट है, इसमें भी हम आपको समझाते जा रहे हैं क्या क्या लिखा है। तो अभी तक हम लोगों ने हाथ से हमें जो मिट्टी कैसे तैयार होती है, पहले तो देखो स्टार्टिंग ही हुई थी, जो हमारा इसका शीर्षक है, जो पाठ का नाम है उसका क्या है, mitti ki murtiyan. तो सबसे पहले चीज़ मूर्तियों से स्टार्ट हुई थी, उसके इतिहास पे बात हुई थी। फिर उसके बाद मिट्टी कैसे बनाई जाती है उसके लिए, मूर्ति बनाने के लिए। फिर हमने देखा मूर्तियाँ दो तरह से बनाई जाती हैं, एक हाथ से, दूसरा चाक से। हाथ से भी तीन तरह की मूर्तियाँ बनती है, जो हमने पिछले वाले वीडियो में कवर कर लिया है। अब भाई ये वाला जो वीडियो है उसमें हम बात करने वाले हैं कि जो हमारा दूसरा तरीका है, चाक से मूर्ति कैसे बनाई जाती है। चाक क्या है बच्चों, अगर आपको अभी तक नहीं पता चला है तो हमारा पार्ट वन वाला वीडियो देख लो। जो कुम्हार जो ऐसे चक्के टाइप का नहीं रखते हैं जिसके ऊपर वो घड़े का आकार देते हैं, उसको कहते हैं चाक। हमने पार्ट वन वाले वीडियो में मैंने आपको फोटो भी लगवाई थी स्पेशली, वो दिखाते हुए जिसपे मटका वगैरह लगता है ना, उसको हम कहते हैं चाक। आप एक बार वो वीडियो देख लो, आपको समझ आ जाएगा। अब हम लोग शुरू करते हैं हमारा पार्ट थर्ड, चाक की मदद से मूर्ति। आओ अब देखते हैं कि चाक पर मूर्ति कैसे बनाते हैं। वास्तव में चाक पर पूरी मूर्ति नहीं बनाते भाई। वास्तव में क्या होता है, जो चाक है उस पर हम पूरी मूर्ति नहीं बना सकते, नहीं बनती है, ठीक है। देखो भाई, हम लोग जब बात कर रहे थे पोली मूर्ति की, उसमें भी हम एक साथ कोई चीज नहीं कर रहे थे। याद है यहाँ पे एक सिस्टम की बात हुई थी, कौन सा सिस्टम था वो? सॉकेट सिस्टम, मतलब अलग अलग बना करके असेंबल करना, जो मूर्ति है उसके अलग अलग हिस्सा बना लेंगे और फिर एक साथ असेंबल कर देंगे। चलो यहाँ पे भी यही बोला, चाक पर भाई पूरी मूर्ति नहीं बनती।
मूर्ति के कुछ हिस्सों को चाक पर बनाया जा सकता है, ठीक है। उदाहरण के लिए हम हाथी की ही बात करते हैं। अभी इसके पहले जब हम लोग उभरी वाली मूर्ति बात कर रहे थे ना, उभरी मूर्ति के बाद जब पढ़ रहे थे उसमें भी हमने हाथी को ही बनाया था। अब यहाँ पे भी चाक पर भी क्या लिया है, उदाहरण के लिए हाथी ही बना रहे हैं। अगर तुमने चाक चलाना सीख लिया है तो मिट्टी के चार कुल्हड़, एक दिया, दो मटके, एक छोटा एक बड़ा बना लो। भाई ये उन्होंने सामग्री बता दी। तुमने चाक चलाना सीख लिया कि नहीं सीखा? बोला गया था ना पार्ट वन में कि अगर हाथ से बनाना है तो उन्होंने तरीका बताया, और अगर आपको चाक से बनाना था तो पहले जाके अपने जो गांव है वहाँ लोकल में कुम्हार से चाक चलाना सीख लो। अब आपने चाक चलाना सीख लिया है, हमारे जो लेखिका हैं वो ऐसा अज्यूम कर रही हैं। तो कह रहा है कि अब क्या है भाई, मिट्टी के चार कुल्हड़, कुल्हड़ ले लो, एक दिया ले लो, दो मटके ले लो, ठीक है, और मटका कैसा, एक बड़ा और एक छोटा बना लो, ठीक है भाई, आपने बना लिया। अब कुल्हड़ों को उल्टा करके इस तरह जमाओ कि वे हाथी के पैर के रूप में लगे। मतलब ऐसा कि समझो जैसे जो कुल्हड़ है वो ऐसे ऐसे जमा लो कि ऐसा लगे कि वो हाथी के पैर हों, ठीक है भाई, हमने कर लिया। आगे आ, क्या हाथी के पैरों के रूप में लगे। इन पर आ, इन पर बड़ा मटका रखो, रखकर मिट्टी से जोड़ दो। भाई कैसा बड़ा जो मटका रखना है वो बड़ा मटका रख दो और इसको क्या करो, मिट्टी से जोड़ दो। इधर वाला जो एरिया है ना, इन सबको मिट्टी से जोड़ दो ताकि बच्चों ये बेस बन जाए। मिट्टी से जोड़ देंगे ना हम तो ऐसा लगेगा, देखो ये लग रहा है ना दो पैर, ये पैर आ गया इधर चार, और आपका इधर उसका जो बड़ा मटका है आपने उल्टा करके रख दिया जो, तो ये क्या बन गया, हाथी का पेट। ये बड़ा मटका का प्रयोग हमने किया है, ठीक है। इन पैरों पर बड़ा मटका रखकर मिट्टी से जोड़ दो, भाई ये काम भी कर दिया। अब छोटे मटके को आगे सिर की जगह रखकर जोड़ो। जो छोटा मटका है उसको यहाँ पर ऐसे रख के जोड़ दो। यहाँ पे भी क्या करो, मिट्टी को उसे भर दो भाई, हर जगह हमें मिट्टी से दबाना पड़ेगा, ठीक है। फिर नीचे से कुछ आधार लगाओ। नीचे से क्या करो बच्चों, आधार लगाना, नहीं तो सिर गिर पड़ेगा। इधर वजन ज्यादा होगा तो ये क्या होगा बच्चों, ये गिरने की आशंका रहेगी, तो यहाँ से हमें वजन लगाना पड़ेगा। अब दियों के बीच से काट कर दो भाग में बांट लो। अब दियों को क्या करो भाई, जो दिया आपने बनाया है, मान लो ये दिए का आकार है, इसको क्या करो, बीच से काट लो, तो ये दो हिस्से में कट के क्या बन जाएगी भाई, आंखें के रूप में आ रही है ना। दिए को काट कर भाग में बांट लो। इनके कान, अच्छा सॉरी, दिए को काट करके क्या करना है, ये ऐसे बनाना, ये ये एक हिस्सा है तो एक हिस्सा ये यहाँ पे इनका लगा दो कान का, और एक एक उधर में लगा देना, कान का हिस्सा बन गया। अब इसके आगे क्या कह रहे हैं, गीली मिट्टी लेकर हाथी की सूंड और पूंछ भी बना लो। क्या करो, गीली मिट्टी लेकर के हाथी की सूंड बना लो और पूंछ बना लो। आंख की जगह दो बड़े छेद चवन्नी के आकार के बना लो। चवन्नी पता है क्या है बच्चों? पहले के टाइम पे एक सिक्का आता था, चवन्नी का सिक्का, समझ रहे हो? घर में पूछना नहीं तो एक तस्वीर देखना, तो उसका सिक्का पूरा ना गोल होता था ना ही मतलब उसका एक आकार थोड़ा सा थोड़ा सा ऐसा करके होता है, ठीक है। तो ये कह रहा है, और आप कभी भी हाथी की आंखें देखोगी वो कभी गोल नहीं होती है, वो भी इसी तरह से होती है। आप कभी हाथी की आंखों को देखना, ठीक है। तो क्या करना है भाई, इसको मिटा दें, चलो आ, आकार के बना दो। देखो कितना प्यारा हाथी बना, देखना कितना प्यारा हाथी बनेगा। छत्तीसगढ़ के एक इलाके में ऐसा हाथी बहुतायत मात्रा में बनाया जाता है। क्या होता है भाई, एक छत्तीसगढ़ का एक इलाका है, वहां पे ऐसा हाथी बहुत ज्यादा मात्रा में बनाया जाता है। जानते हो खरीदार क्या कीमत देते हैं इसकी? खरीदार जो है वो क्या कीमत देते हैं इसकी? कीमत के रूप में उसी हाथी के पेट में धान भरकर एक नई चादर से ढक दिया जाता है। मतलब भाई पहले के ज़माने में क्या होता है, बार्टर सिस्टम होता था ना, पैसे तो थे नहीं, तो वही लिख रहे हैं कि पहले के टाइम पे इसकी उस उस हाथी की कीमत कैसे लगाई जाती थी। जो हाथी होता था, हाथी के, के जो पेट होता है उस पर धान रख देते थे, ठीक है, और उसको चादर से ढक दिया जाता था। यानी इसका क्या मतलब है, जितना बड़ा हाथी होगा कुम्हार को उतनी ही ज्यादा धान धान मिलेगा। मतलब जितना बड़ा हाथी होगा उतना बड़ा उसका पेट होगा, और ज्यादा पेट होगा तो भाई ज्यादा धान उसमें आएगा। तो इसीलिए भाई जितना बड़ा हाथी उतना बड़ा धान। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। मूर्ति तो बना ली, अब अगर इन्हें ज्यादा दिन तक सुरक्षित रखना चाहते हो तो पकाना पड़ेगा। भाई इतनी मेहनत किए हो तो बच्चों आप लोग भी चाहोगे ना कि वो जो मूर्ति है आपको लंबे टाइम तक आप उसको अपने साथ रख सको। तो ये वही कह रहा है, अगर रखना चाहते हो तो क्या करेगा भाई, आपको उसको पकाना पड़ेगा। तेल में फ्राई करना है, मूर्ति जो बना है उसको तेल में फ्राई करोगे कि माइक्रोवेव करोगे? नहीं भाई, यहाँ पे माइक्रोवेव होगा, लेकिन वो अलग तरीके का माइक्रोवेव है, आधुनिक माइक्रोवेव की बात नहीं हो रही है। यहाँ कैसे होगा देखो, तुमने कुम्हार को आवा या फिर भट्टी लगाते हुए देखा होगा। अगर आप लोग चाक सीखने गए हो ना अपने कुम्हार के पास, तो जरूर आपने उनको भट्टी लगाते हुए भी देखा होगा। अपनी बनाई हुई मूर्ति को तुम खुद भी पका सकते हो। अपनी जो मूर्ति बनाई है उसको आप खुद भी बना सकते हो। कैसे भाई? भट्टी बना करके, सिंपल। आओ देखते हैं पुराने के टाइम पे भट्टियां कैसे होती हैं, या फिर आज के टाइम पे भी मिट्टियों के पकाने के लिए कौन सी माइक्रोवेव का प्रयोग होता है, वो भट्टी कैसे बनती है।
कैसे पकाना है यह हम बता रहे हैं, पर अगर जगह और साधन का जुगाड़ नहीं कर सकते तो इसे कुम्हार के यहाँ देकर भी पकवा सकते हैं। कुम्हार अपने मटके, गमले आदि के साथ तुम्हारी मूर्ति भी पका देगा। भैया देखो, अगर तुम मेहनत करना चाहते हो तो हम बता दे रहे हैं कि कैसे पकती है, लेकिन आसान तरीका ये भी है कि आप जाकर के अपने गांव के जो कुम्हार है उसको ये दे दो कि भाई ये मिट्टी ले, ये जो मैंने मूर्ति बनाई है इसको पका दो। वो जो अपना गमला और मटका वगैरह बनाता है तो उसके साथ भी वो पका लेगा। चलो, पकाने का पकाने के पहले सुखाना, देखो कि यहाँ पे लिख दिया है भाई, पकाने के पहले क्या ज़रूरी है, उसको सुखाना। मूर्ति को पकाने के लिए सुखाना पड़ता है, मतलब मूर्तियों को पकाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, पहले सुखाना पड़ता है। ठीक है भाई, सु, सुखाते समय कुछ सावधानियां रखनी होती हैं, वरना मूर्ति चटक या टूट सकती है। क्या क्या भाई, देखो यहाँ पे भी आपको सावधानी रखनी पड़ती है, मतलब इतनी मेहनत करने के बाद अगर पकाते टाइम भी आपसे गलती हो गई, पकाना तो अभी आया ही नहीं, सुखाते टाइम भी अगर गलती हो गई तो मूर्तियां टूट सकती हैं या चटक सकती हैं, मतलब आपकी पूरी मेहनत पानी में जा सकती है। अब क्या करना है यहाँ पे देखो, सु, सुखाने सूखने में समय भी लगता है। जब तुम्हारी मूर्ति बन जाए तो इसे एकदम खुली जगह में मत छोड़ना। क्या करना है बच्चों, अपनी जो मूर्ति है उसको कभी भी खुली जगह में मत छोड़ देना, पन्नी से ढककर रखो, पर दिन में तीन चार बार एक दो घंटे के लिए खोल भी दो ताकि उसे हवा लग सके। मतलब भाई तुम्हें मिट्टी, जो मूर्ति जो तुमने बनाई है उसकी मिट्टी को तुम्हें सुखाना है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि तुम उसको खुले में छोड़ दो कि वो सूख जाएगी, तुम्हें उसे पन्नी से ढक के रखना है। हाँ, हर मतलब ऐसा समझो दिन में तीन चार बार क्या करना है, एक एक घंटे के लिए, दो दो घंटे के लिए उसको खोलना भी ताकि उसमें हवा लगे, और फिर उसको पैक करके रखना है। यह भी देखो, ये भी देखते रहना कि कहीं तुम्हारी मूर्ति में दरार तो नहीं पड़ रही, और आपको ये भी देखते रहना है कि जो आपने जो मूर्ति बनाई है उसमें कहीं कोई किसी प्रकार की दरार तो नहीं पड़ रही, कोई टूट तो नहीं रहा, चटक तो नहीं रही। अगर पड़ रही हो तो उसे बंद करने की कोशिश करो। इस तरह तीन चार दिन तक सुखाओ, और इसी तरह कितने दिन तक बच्चों, तीन से चार दिन तक सुखाओ। इसके बाद मूर्ति को कपड़े से लपेट दो। इसके बाद क्या करो, मूर्ति को कपड़े से लपेट दो। धीरे धीरे मूर्ति सूखने लगेगी, और धीरे धीरे क्या होगा, मूर्तियां जो मूर्ति बनी है वो सब सूखने लगेगी। मतलब सोचो ये कितना लंबा प्रोसेस है। हम लोग जाते हैं मार्केट में दिए और इन सब के लिए कहते हैं तो बहुत आसानी से बन जाता है, एक दिया तो उठता है तो हमें फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन सोचो वही सब बनाने के पहले मतलब जितनी प्रक्रिया है वो कुम्हार कितनी वो प्रक्रिया करता होगा, कितनी मेहनत करता होगा, है कि नहीं। चलो आगे देखते हैं। दो तीन दिन बाद कपड़ा और पन्नी हटाकर देखो, मतलब पांच दिन तो भाई इसको सुखाने में ही लग गया।
अगर ऊपर की सतह सूख गई है तो अब मूर्ति को खुला छोड़ दो। उसके बाद देखना कि अगर ऊपर का जो सिर वाला जो हिस्सा है, जो सतह है ऊपर का जो, वो सूख गया है तो मूर्ति को फिर खुला छोड़ दो। जब तुम्हें लगे कि मूर्ति बिल्कुल सूख गई है तो दिन भर के लिए उसे धूप में रख दो। जब तुम्हें लगे पूरी तरह से जो तुम्हारी मूर्ति है वो सूख गई है, तब उसको पूरे दिन भर के लिए क्या करो बच्चों, धूप में रख दो। इससे अगर मूर्ति के भीतर थोड़ी बहुत नमी रह गई होगी तो वह भी सूख जाएगी। अब मूर्ति पकाने के लिए तैयार है। मतलब अब जब पूरी तरह से मूर्ति सूख गई है तब वो पकने के लिए तैयार है। अब हम लोग मूर्ति को पका सकते हैं। चलो, जैसे पकवान बनते हैं वैसे हमारी मूर्तियां पक रही हैं। चलो, पकाने के लिए भट्टी, मतलब भाई हमें अब माइक्रोवेव देखना है। किसका माइक्रोवेव? मिट्टी वाला, जो हमें मिट्टियों को पकाता है। मूर्ति पकाने के लिए ऐसा दिन चुनो जब मौसम बिल्कुल साफ हो और बारिश होने का अंदेशा ना हो। मतलब भाई आपकी जो है कि ये किस्मत इस पर भी आधारित है कि आपकी जो मूर्ति तभी अच्छे से पकेगी जब बारिश बिल्कुल नहीं हो, मौसम साफ हो। आपको ऐसा ही दिन चूज करना है। भट्टी लगाने के लिए 20-22 कंडे, कंडे जानते हो, जो गोबर होता है ना उसको गोलाकार में रख के उसको सुखा लेते हैं तो वो जलने के बहुत अच्छा मतलब काम आता है। तो क्या, तो भाई सबसे पहले क्या चाहिए, बीस से बीस पच्चीस कंडे, फिर लकड़ी के छोटे छोटे टुकड़े, लकड़ी के जो छोटे छोटे टुकड़े आते हैं वो चाहिए। फिर सूखी घास, सूखी घास कैसी, पैकिंग में काम आने वाला भूसा या पुआल जिसको कहते हैं, जो हम लोग पैक करते टाइम डाल नहीं देते कि सामान टूटे ना, उसको वो वाली घास चाहिए। मिट्टी और एक बाल्टी पानी का जुगाड़ करो, और फिर मिट्टी और एक बाल्टी पानी भर के चाहिए। इतने का हमें काम करना पड़ेगा माइक्रोवेव बनाने के लिए। आगे देखते हैं। अब खुले जमीन पर एक इतना बड़ा गड्ढा खोदो कि जिसमें तुम्हारी मूर्ति आसानी से खड़ी हो सके। अब भाई इतना बड़ा गड्ढा कम से कम खोद दोगे जिसमें आपकी जो मूर्ति है वो आसानी से खड़ी हो जाए। इतनी बड़ी मूर्ति है ना तो कम से कम इत, इतना बड़ा तो गड्ढा खोद दो ताकि उसमें मूर्ति आसानी से खड़ी हो जाए। ठीक है भाई, और फिर इतना सब सामान भी तो लियो, उसको भी तो डालना होगा, है कि नहीं? तो जो हमारा जुगाड़ हुआ है, छोटे छोटे लकड़ी के टुकड़े, कंडे, ये सब। चलो भाई अब क्या करना है, यह एक बिलांस यानी करीब आधा फुट गहरा गड्ढा हो। फिर गड्ढे में कंडे के टुकड़ों की एक तरह एक तह बिछा दो, मतलब एक पूरा एक जो लेयर है क्या करो, गोबर के कंडों से बिछा दो और उस पर अपनी मूर्ति खड़ा कर दो। अब बिछाने के बाद क्या करो, उस पर अपनी मूर्ति को खड़ा कर दो। जब मूर्ति को चारों तरफ से लक नहीं अब सॉरी अब मूर्ति को चारों तरफ से लकड़ी के टुकड़ों के साथ कंडे के टुकड़ों से ढक दो। अब क्या करो, लकड़ियों के और जो कंडे हैं उनके टुकड़ों से पूरी मूर्तियों को ढक दो। बीच बीच में पुआल भी लगा दो, और बीच बीच में क्या करो बच्चों, पुआल भी लगा दो। अब अब चारों तरफ से बड़े बड़े कंडे लगा दो और ऊपर से पुआल। अब देखो यहाँ तक क्या करो भाई, चारों तरफ से क्या करो, बड़े बड़े कंडे लगा दो और ऊपर से पुआल लगा दो। मिट्टी को पानी में घोलकर गाढ़ा सा घोल बनाओ। इस घोल की एक मोटी परत पुआल के ऊपर चढ़ा दो, यानी लीप दो। मतलब फिर भाई मिट्टी को जो पानी में बाल्टी का यूज किया था ना, उसमें घोल करके उसको मोटी परत को पुआल पे बिछा दो। फिर क्या कह रहा है, हाँ दो तीन जगह धुआं निकाल निकलने व एक जगह नीचे की तरफ आग लगाने के लिए छेद छोड़ दो। मतलब टोटल भाई दो तीन जगह क्या करो, छेद छोड़ दो, और एक तो धुआं निकलने के लिए और दूसरा नीचे से आग लगाने के लिए। तो इस तरह तुम्हारी भट्टी तैयार है। भाई देखो मतलब अब अभी तक क्या हुआ, हमने क्या किया, हमने मान लो अगर हम ऐसा सब जो डेजर्ट बना रहे हैं तो हमने उसमें जो माइक्रोवेव वाला डिब्बा होता है, जो आपके माइक्रोवेव फ्रेंडली जो अपने भी हमारे प्रोडक्ट होते हैं, शीशे के जार में क्या किया आपने, नीचे परत बिछा दी, मतलब क्रीम डाल दिया, उसके ऊपर ब्रेड लगा रहे हैं, मावा डाल रहे हैं, मतलब कुछ भी इस तरह से जो भी आप डेजर्ट बनाना है सब चीज़ें डाल करके ऑयलिंग कर लिया, हर चीज़ कर लिया। या केक बनाने का तरीका देखो वो भी ऐसा ही है ना, पहले नीचे ग्रीस कर लिया, पहले हमने नीचे गोबर, इसमें इसमें क्या है मिट्टी वाले हमने गोबर को कंडे लगा दिए, और हम केक में क्या करते हैं नीचे तेल लगा देते हैं या फिर बटर लगा देते हैं। उसके बाद जैसे जैसे बैटर बना के बैटर डाल दिया, मतलब हमने मूर्ति डाल दी। फिर चारों ओर से क्या किया, उसके अंदर टॉपिंग्स डाले और देखा लम्स नहीं है। और इधर में क्या है, हमने चारों ओर से कंडे लगा दिए, पुआल लगा दिया, हर चीज़ लगा दिया। फिर हमने दो तीन जगह इधर छेद छोड़ दिए ताकि धुआं बाहर जा सके और नीचे से हम आग लगाने का। तो भाई यहाँ पे हमारा टोटल कुछ इसी प्रकार से कार्यक्रम है। अब हमें क्या करना है, इसको भाई माइक्रोवेव करना है। मतलब माइक्रोवेव भट्टी हमारी तैयार हो गई है, हमारा जो रॉ मटेरियल है पूरी तरह से तैयार है। अब हमें बस पकाने भर की देरी है, मतलब पूरे किए कराए पर आग लगा देना। चलो देखते हैं। और कागज की एक पुंगी बना लो। पुंगी क्या, कागज को ऐसे रोल करके बना देना फूकने वाली पुंगी बना लो और उसमें आग लगाकर नी, नीचे वाले छेद से धीरे धीरे अंदर डालो। कागज को तुमने रोल करके पुंगी बना ली, अब उसमें क्या करो, आग लगाओ और नीचे वाले जो छेद है उससे धीरे धीरे अंदर की ओर डालो। कंडे धीरे धीरे जलेंगे, जो कंडे हैं फिर क्या होगा भाई, वो धीरे धीरे जलना शुरू हो जाएंगे। अब पाँच छह घंटों घंटे के लिए इसे भूल जाओ। अब क्या करो, पाँच से छह घंटे के लिए इस चीज को भूल ही जाओ, या अपने आप धीरे धीरे जलेगा और बुझेगा। ये क्या होगा, अपने आप जलेगा भी और बुझेगा भी। तुम इसे बिल्कुल मत छोड़ना, मतलब ऐसा नहीं कि भूल जाओ, मतलब बिल्कुल ही भूल जाओ, इसको बिल्कुल मत छोड़ना, ना जल्दी जलाना या बुझाने की कोशिश करना। सॉरी मतलब यहाँ पे सॉरी सॉरी यहाँ पे क्या कह रहा है, तुम इसे बिल्कुल मत छेड़ना, छोड़ना मत बोल दी यहाँ पे, बिल्कुल भी इसको छेड़ना नहीं, मतलब वो जल रहा है उसको जलते दे रहने देना, उसको किसी भी प्रकार से छेड़ने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। ना जल्दी जलाना या बुझाने की कोशिश करना, ना ही ऐसा करना कि हम एक दो पुंगी और डाल देते हैं कागज़ की तो और जल्दी जलेगा, और ना ही ऐसा ऐसा भी नहीं कि ऐसा ना हो कि हमारी खाना जल जाए तो हम उसमें पानी डाल दें, नहीं भाई बिल्कुल नहीं, हमारी मूर्ति जलेगी नहीं, ठीक है, उसको छेड़ना नहीं। अब क्या करना है, वरना गड़बड़ हो जाएगी, अगर ऐसा करोगे तो गड़बड़ हो जाएगी। पाँच छः घंटे बाद जब भट्टी ठंडी हो जाए तब इसे धीरे धीरे खोलना। जब पाँच से छः घंटे बीत जाएंगे, जब हमारी जो भट्टी है वो पूरी तरह से ठंडी हो जाएगी, तब इसे धीरे धीरे खोलना, ये नहीं एकाएक खोल दो। हर चीज़ यहाँ पे बहुत आराम से और धैर्यपूर्वक हो रही है। आगे, मूर्ति को एकदम उतावली उतावली में मत हाथ लगाना, मतलब एकदम एक्साइटेड, उतावला मतलब बहुत एक्साइटेड होके भाई, बहुत उतावल उता, सॉरी बहुत उतावली होकर के खुद को क्या करना, मूर्ति को पकड़ मत लेना कि वाह मैंने मूर्ति बनाई, ऐसा नहीं करना। क्यों? वह गर्म होगी, मूर्ति क्या होगी, गर्म होगी। मूर्ति को अपने आप ठंडा होने देना, पानी डालकर ठंडा मत करना, थोड़ा सब्र करना, धैर्य रखना। तो लो तुम्हारी मूर्ति तैयार है। अगर इसे संभाल कर रखो तो यह लंबे समय तक चल सकती है, मतलब भाई ये जो आपकी मूर्ति है बहुत लंबे समय तक रह सकती है आपके साथ। एक और बात, मूर्ति पकने के बाद हल्के लाल रंग की होगी। जब मूर्ति होगी भाई, मिट्टी तो एकदम देखिए मिट्टी का कलर कैसा होता है, लेकिन जब ये पक जाएगी तो क्या होगा भाई, हल्के लाल रंग की हो जाएगी। अब जैसे मटके का रंग होता है, जो मटका होता है उसका रंग होता है ना, वैसे ही हमारी मूर्ति का भी रंग हो जाएगा। इसे ज़्यादा लाल करना करना चाहो तो गेरू से कर सकते हो, मतलब अगर इसे ज़्यादा लाल रंग चाहते हो तो भाई गेरू लेकर के आप उसे कलर कर सकते हो। वैसे तो तुम अपने मन चाहे रंग ऊपर लग ऊपर से लगा सकते हो। इसमें एक मज़ेदार बात है। अच्छा, अब एक देखते हैं, इन्होंने हमारे लेखक ने कुछ मज़ेदार बात बताई। क्या है वो मज़ेदार बात? ये मूर्तियां पकने के बाद काले रंग की भी हो सकती हैं, मगर कैसे, यह हम तुम्हारे लिए छोड़ते हैं, तुम्हें तुम्हें करके देखो और हमें भी बताओ, पर ऊपर से काला रंग मत कर लेना। मतलब हमारे जो ये लेखिका है उन्होंने एक एक हमें क्या बात बोल दी है भाई, ये जो मूर्तियां हैं वो पकने के बाद काले रंग की भी हो सकती हैं। अभी तो इन्होंने बताया कि लाल रंग की होती हैं, पर एंड में उन्होंने बताया कि हमारी जो मूर्तियां हैं वो काले रंग की भी हो सकती हैं। बताओ कैसे, ये क्या क्या कारण हो सकते हैं जिससे जो हमारी मूर्ति है वो काले रंग की हो सकती है लाल की जगह। तो बच्चों जल्दी से आप मुझे कमेंट सेक्शन में करो, आपका क्या इस पर राय है, हमारी जो मूर्ति है वो ऐसा हम क्या करें जिससे कि वो मूर्ति हमें काले रंग की मिले।
जल्दी से मुझे बताओ। अब देखो एक दो रीजन मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि Magnet Brains है भाई, ये जो हमारा प्रश्न है, हर प्रश्नवाचक चिन्ह पर हमें पूर्ण विराम लगाना है। मेरा तो भाई यही कह लो कि उद्देश्य है कि मैं कोशिश करूंगी कि जितने भी प्रश्नवाचक चिन्ह है उस पर आप लोगों के पूर्ण विराम लगाऊं। तो देखो यहाँ पे इसका आंसर हम ये भी कह सकते हैं ना कि हमारी, यदि हम जैसे हमारे पार्ट वन में देखना वीडियो में बताए थे कि अलग अलग तरह की मिट्टी होती है, यदि हम काले रंग की ही मिट्टी लें तो भाई वो तो पकने के बाद वो काली ही रहेगी, है कि नहीं। और दूसरा कारण हम ये भी कर सकते हैं, इसका तापमान अधिक हुआ, मतलब हमें काला कैसे होगा जब हम कार्बन उसमें जमा देंगे। तो ऐसा कुछ करो जिसमें कार्बन जम गया तो भाई हमारी जो ये जो हमारी मूर्ति बनेगी वो काली ही आएगी। समझ में आ रहा है? और क्या क्या रीजन हो सकता है अब आप हमें कमेंट सेक्शन में बताओ कि वो क्या क्या हो सकता है। लेकिन हाँ, शर्त यह है बच्चों कि काले रंग को से नहीं करना है, ये है ना लिखा है पर ऊपर से हमें काला रंग उस पर नहीं चलाना है। तो देखो बच्चों, ये था हमारा पूरा पाठ और इनके जो लेखिका हैं वो हैं जया विवेक, ठीक है। अब देखो आप बताओ आपको ये पूरा पाठ कैसा लगा, आपको सब चीज़ें समझ में आई, मिट्टी से रिलेटेड, mitti ki murtiyan कैसे बनती हैं, उसका इतिहास, हमारे जो तीन तरह के हाथ से, देखो मिट्टी की जो मूर्ति है दो तरह से बनती है, सबसे पहले हाथ से और दूसरा चाक से। हाथ से बनने के तीन तरीके हैं, या तो हम ठोस बना सकते हैं, पोली बना सकते हैं, या फिर उभरी हुई बना सकते हैं, या फिर हम चाक की मदद से बना सकते हैं। पर एक चीज़ याद रखो, कोई भी हम मूर्ति पूरी की पूरी इकट्ठी नहीं बनाते हैं, उसका हिस्सा हिस्सा बना करके हम उसको असेंबल करते हैं। अब इस तरह से था और बहुत सारे इसमें उन लोगों के भी नाम आए थे। ये जो हमारा मिट्टी से बनी जो मूर्तियां हैं, ये एक तरह की कला है और ये कला केवल भारतीय तौर पर ही नहीं बच्चों, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर भी, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी बहुत लोकप्रिय है। भारत से आज भी बहुत सारे ऐसे कलाकार हैं जिनको अवार्ड्स भी मिले हैं और वो उनकी प्रदर्शनी विदेशों में भी लगी हुई है उनकी इन सब कलाओं की। तो ये था भैया हमारा पूरा पाठ। आप बताओ आपको कैसा लगा, और चलो अब हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए पार्ट के साथ। तब तक जाने के पहले भाई एक चीज़ बता दूं आपको, हिंदी के जो कमांड है उसको मैं आपकी हिंदी अध्यापिका आद्या मैम Magnet Brains की संभाली हुई है। वीडियो को लाइक करना अगर आपको पसंद आ रहा है, और अगर नए हो तो बच्चों जल्दी से सब्सक्राइब कर दो चैनल को, क्योंकि क्यों करना है भाई मैं इसका कारण बता देती हूँ। हम कोई चीज़ आपको ऐसे ही नहीं बोलते। हम लोग किंडरगार्टन से लेकर के क्लास ट्वेल्व तक, अगर आप CBSE बोर्ड इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हो तो पूरा कोर्स कवर करा रहे हैं, और अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हो क्लास सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक, फिर आप UP board, MP board, Rajasthan board, Delhi board या फिर बिहार बोर्ड से हो तो भाई तो भी हम आपका पूरा कोर्स पढ़ाई का कवर करा रहे हैं बिना टेंशन के। और सबसे बड़ी चीज़, हम आपको हाई क्वालिटी कंटेंट दे रहे हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। हम आपसे किसी प्रकार का इसके लिए चार्ज नहीं ले रहे। तो भाई लाइक तो कर ही सकते हो, दोस्तों को शेयर तो कर सकते हो, फ्री की चीज़ें हैं भाई।
अब देखो, अगर आपको हिंदी के अलावा किसी भी विषय में दिक्कत है, यूट्यूब पे चले जाओ, तुरंत सर्च करो, जो भी प्रॉब्लम है Magnet Brains डाल दो, मैम का नाम, सर का नाम, टॉपिक उठा लो, फिजिक्स डाल दो, सब्जेक्ट डाल दो, आपको ढेर सारे वीडियोस बहुत बेहतरीन कंटेंट के साथ मिल जाएंगे। या फिर आप हमारे वेबसाइट पे जा सकते हो, या फिर आप अपने अपने मोबाइल में लेकर के हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर लो। आपको पढ़ाई से हर तरह से हम जोड़ेंगे और हम इतने टाइम से यही करते भी आ रहे हैं। आप चाहो तो हमारे साथ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी हमसे जुड़ सकते हो। बाकी मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। E-book या फिर E-Notes चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में ओपन करके देख लो जल्दी से। चलो मिलते हैं फिर। जय हिंद और जय हिंद की हिंदी।